Hello Everyone, Biology Foundation जो ये चैनल है, इस चैनल के उपर आप सभी का स्वागत है। जो भी बच्चे इस चैनल के उपर नए हैं, वो वीडियो को देखने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। आज की क्लास हम प्रोसीड कर रहे हैं, आटिफिशल हाइब्राइजेशन के साथ। जैसे कि आपने देखा था कि आटिफिशल हाइब्राइजेशन है ये नैचरल कंडिशन में पॉसबल नहीं होता। वेरियस टैप के जो desired traits हैं या characters हैं उनको crop में introduce करवाने के लिए हमें artificial hybridization की help लेनी होती है। सबसे पहले बात यह है कि artificial hybridization जो है वह major approach of crop improvement program. अगर आपको किसी भी क्रॉप के अंदर improvement करना है उसके अंदर कोई सुधार करना है तो आपको artificial hybridization को major approach के रूप में यूज में लेना ही होगा second in this experiment it is important that only the desired pollen grain only the desired pollen grains are used for pollination यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हम pollination natural तरीकी से करवाते तो किसी भी variety का pollen grain आकर pollination को success कर सकता था लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ focus करेंगे desired pollen grains के उपर तो यहाँ पर जो pollination की process होगी वो desired pollen grains के कारण होगी and stigma is protected from contamination और इस तरीके से जो हमारा कोई भी respective stigma है वो contamination यानि कि प्रदूशित होने से बचा रहेगा उसके ओपर किसी दूसरी species या other variety का pollen grain आने का possible नहीं हो पाएगा third point है this is achieved by emasculation and begging techniques यह जो artificial hybridization है कि दो core techniques है first is emasculation and second is begging यह पहले भी मैंने previous class में आपको बताया था पर फिर वापस एक बड़ definition के रूप में आपके सामने इसको मैं read out कर रही हूं emasculation के लिए if the female parent bear bisexual flower अगर कोई female है और उसके अंदर bisexual flower है तो हमें क्या करना है forceps लेनी है चिम्टियां लेनी है और उनकी साहिता से remove करना है सिर्फ और सिर्फ किसको enter को यानि कि enter dehisc होने से पहले enter के rapture होने से पहले ही forceps का use करते हुए enter को remove करना यह जो step है उसी step को हम कहता है emasculation next emasculated flower have to be covered with bags जैसे ही जो flower emasculated हुआ उसको हमें instantly एक bag से cover करना है और यह बैग होगा जनरली butter paper से बना हुआ होगा यह क्या करेगा इसका क्या प्रोसेजर है क्यों किया जाता है कि यह prevent करता है contamination को stigma को स्टिग्मा है वो contamination होने से बच जाती है तो यह process जो है वो कहलाती है bagging बोड के लिए दूनों ही point most important है यहां से definitions आती है next point when the stigma of bagged flower attain receptivity जब हमने उसको stigma को cover किया तो काफी समय के बाद stigma एक तरह से mature होगा receptive हो जाएगा उस दौरान उस time period में हम क्या करेंगे mature pollen grains को collect करेंगे and dusted on the stigma और कहां पर डालेंगे stigma पे and the flowers are re-bagged और flowers को वापसे क्या कर दिया जाएगा और जो भी foods है उनको development को हम अलाओ करेंगे कि वह आसानी से उसको पर develop करें तो यह जो basic steps थे artificial hybridization के यह मैंने आपके सामने रखे कोई भी अगर इससे related problem है तो आप comment section में लिखकर मुझे बताईएगा next topic हम लेते है double fertilization most important topic है 10th class में आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है इसी को हम depth में ले जाकर 12 में देख रहे हैं तो double fertilization क्या है कि after entering one of the synergies मैंने आपको embryo sec का structure easily समझाया था seven cell structure होती है eight nucleus structure होता है seven cell के अंदर उपर वाली दो होती है synergies जो माइक्रोपाइल एंड पर होती है एक होती है excel बीच में होते हैं दो पॉलर नुकलियाई और नीच तीन antipodals जो चलाजल एंड पर होती है आप प्रीवेस के वीडियो को देखकर वापस से समझ सकते हैं जैसे ही pollen tube synergates में एंटर करेगी तो pollen tube वहाँ पर दो male gamets को release करेगी तो most important बात यही है कि एक pollen grain जब germinate होता है तो उसमें से दो male gamet release होते हैं one of the male gamet move towards the egg cell इसमें से जो पहला male gamet है वो egg cell के दरफ move करेगा और उसके nucleus के साथ में जाकर fuse हो जाएगा चूंकि male gamet भी कैसा था haploid था और egg cell भी कैसे थी N यानि haploid तो N प्लस N मिलकर जो letter condition में condition आती हो आएगी deployed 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 का मतलब 2N जो हमारा zygote बनेगा वो 2N condition का बनेगा और यह process कहलाएगी syngammy next the other male gamet moves to us the two polar nuclei जो second male gamet आ रहा है वो second male gamet बट जाएगा दो polar nuclei की तरफ male gamet कैसा है एन ploidi का है polar nuclei भी कैसे है n plus n condition में है यानि दोनों haploid haploid है तो total मिलकर कितने haploid हो गए 1, 2 & 3 यानि की 3 haploid conditions आ गई तो जब हम इस तरह की condition बनाएगे तो यह fusion कहलाएगा triple fusion और जो structure बनेगी वो कहलाएगी triploid primary endosperm nucleus जिसको हम PEN के नाम से भी जानते हैं तो यहां पर इसकी full form भी important है primary endosperm nucleus double fertilization क्यों बुला since two type of fusion singemi and triple fusion पहला क्या हुआ singemi और दूसरा क्या हुआ triple fusion takes place in an embryo sec दोनों ही fusion एक ही structure में दो बार हुए इसलिए यह phenomenon कहलाए double fertilization और competition के hit questions है कि यह जो double fertilization होता है यह unique feature है किसका angiosperm plants का जिनको अब flowering plants के नाम से भी जानते हैं और यह process discover की जाईती as the navastan के द्वारा next the central cell after triple fusion जो central cell थी वो triple fusion के बाद में बन जाती है primary endosperm cell जिसको हम बोलता है PEC and finally it convert into the endosperm और फिर यह किसमे गनवाट हो जाती है endosperm में और while the zygote develop into embryo और zygote किसमे गनवाट हो जाएगा embryo में यह जो endosperm है यह embryo को nutrition देने के काम में आएगा और embryo जाकर आगे next plant body की generation बनाएगा यहाँ पे diagram के थूँ आपको दिखा ही रखा है यह degenerate होती ही synergates है यह zygote बन चुका है mycopyland पे नीचे antipodal cells degenerate हो चुकी है बीच में primary endosperm cells है जो के आगे जाके endosperm बनाएंगी और यह primary endosperm nucleus है तो यहीं पर मैंने mention क्या है कि जैसे यह एक मैंने आपको यहाँ पर stamen दिखाया हुआ है stamen में यह उपर एंथर और यह नीचे filament इसके अंदर pollen grains बने हुए है जैसे ही यह एंथर mature होगा तो यह सारे के सारे जो pollen grains दाहिस खोकर environment में आ जाएंगे यहाँ पर environment से pollination के थूँ यह पहुंचेंगे stigma पर और stigma पर जाकर एक pollen grain यहाँ पर डवलप होगा pollen tube बनेगी और pollen tube से डो male gamet यहाँ पर निकलेंगे तो फर्स्ट जो male gamet है वो जाएगा zygote के साथ में और जो सेकेंड मेल gamet है वो फ्यूज हो जाएगा अपना two polar nucleus के साथ में तो पहले वाले मेल gamet ने फ्यूज किया egg cell को दूसरे वाले ने किया primary endosperm nucleus के रूप में तो इस तरीके से एक embryo sec में यह जो fusion है वो first और second बार होने के कारण यह process कहलाती है double fertilization अगर कोई झाल करणे बाई झाल झाल करणे झाल करणे